प्रिय छात्रों, इससे पूर्व के वीडियो में अपन ने परक्विजिट्स के संबंध में अध्ययन किया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि परक्विजिट्स जो है अनुलाभ किसे कहते हैं। इसके अंतर्गत perquisites taxable for all employees, perquisites taxable for specified employees and exempted perquisites. आज अपने देखेंगे taxable perquisites for all employees, सभी कर्मचारियों के लिए कर योग्य अनुलाभ। उसके अंतर्गत मोस्ट इंपॉर्टेंट देखेंगे आज VALUATION OF RENT FREE UNFURNISHED HOUSE या अकोमोडेशन, किराए से मुक्त मुफ्त रहने के असुसज्जित असुसज्जित मकान की सुविधा का मूल्यांकन। इसका तात्पर्य क्या है पहले वो समझिए। नियोक्ता यानी कि एम्प्लॉयर अपने कर्मचारी को रहने के लिए फ्री मकान की सुविधा देता है, ठहरने के लिए मकान की सुविधा देता है। यानी कि यदि कोई कर्मचारी जो है उसकी नियुक्ति जब होती है तो नियोक्ता उसको मकान की सुविधा देगा। अब मकान की सुविधा देगा तो उस स्थिति में हमें आयकर नियमों के तहत ये ज्ञात करना होगा कि कितनी राशि सुविधा का मूल्य होगी और वो जो सुविधा का मूल्य होगा वो आय का भाग माना जाएगा वेतन शीर्षक के अंतर्गत। अब इसमें बात आती है कर्मचारी किस तरह के, केंद्रीय अथवा राज्य सरकार के कर्मचारी हैं या निजी क्षेत्र के कर्मचारी, यानी कि गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ और non government employees, private sector हो गया निजी क्षेत्र। गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए तो सीधा हम सरल सी बात एक ही है कि एज पर नॉर्म्स जो गवर्नमेंट परसेंटेज निर्धारित करती है वो ही वैल्यू ऑफ परक्विजिट्स मानी जाएगी, VALUE OF RENT FREE ACCOMODATION मानी मानी जाएगी। बात आती है नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ या प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉयज़ हैं, उनके लिए मकान की सुविधा का मूल्यांकन कैसे किया जाए, VALUE OF RENT FREE ACCOMODATION का। इसमें सिचुएशन जो है अलग-अलग प्रकार की है। फर्स्ट, यदि मकान का स्वामी नियोक्ता, if employer is the owner of house, company या नियोक्ता स्वयं उस मकान की स्वामी हो, ऑनर हो। दूसरी, यदि मकान नियोक्ता द्वारा किराए पर लेके दिया गया या लीज पर लेकर कर्मचारी को दिया गया है, तो ऐसी स्थिति में क्या कैलकुलेशन होगी। आज पहले देखते हैं हम यदि मकान का स्वामी नियोक्ता हो, यानी कि एम्प्लॉयर जो है उसकी ओन बिल्डिंग हो, नियोक्ता जो है उसकी खुद की बिल्डिंग हो, तो उस स्थिति में हम कैसे करेंगे।
ऑनर का, स्वामी का मकान होने पर तीन सिचुएशंस, तीन स्थितियाँ होती है जो कि सुविधा का, मकान की सुविधा का मूल्यांकन के निर्धारण के लिए की जाती है। इसमें जनसंख्या यानी कि आबादी का जो है इम्पोर्टेंट रोल है। इसका निर्धारण जैसे पहला, मकान की सुविधा 10 लाख या इससे कम आबादी वाले शहर में दी जाती है। यदि कर्मचारी जो नियुक्त है वहाँ की जनसंख्या 10 लाख या इससे कम है, उस शहर में है, तो मकान की सुविधा होगी वेतन का 7.5% सुविधा का मूल्य, 7.5% ऑफ the salary. यदि पॉपुलेशन जहाँ सुविधा दी गई मकान की वहाँ 10 लाख से अधिक परंतु 25 लाख से कम, ऐसे शहर में कर्मचारी को मकान दिया गया है तो वैल्यू ऑफ परक्विजिट सुविधा का मूल्य होगा वेतन का 10%, 10% ऑफ द सैलरी. और मकान की सुविधा 25 लाख या इससे अधिक आबादी वाले शहर में दी जाती है तो वेतन का 15%, 15% of the salary. Important point जो है कि सबसे पहले प्रश्न को हल करते समय, सुविधा का मूल्य ज्ञात करते समय मकान का आपको देखना होगा उस शहर की जनसंख्या कितनी है, आबादी कितनी है। यदि 10 लाख है और 10 लाख से कम है तो आप लेंगे सैलरी का 7.5%, 7.5% ऑफ द सैलरी. पॉपुलेशन 10 लाख से ज़्यादा और 25 लाख से कम है यानी कि अधिक नहीं है तो 10% ऑफ द सैलरी. 25 लाख या इससे अधिक है तो उस कंडीशन में सैलरी का 15% आप सुविधा का मूल्य मानेंगे। अब इसी में जो आती है बात कि कंपनी का खुद का मकान नहीं है, कंपनी ने आपको किराए पे लेके मकान दिया, कंपनी ने कर्मचारी को कहा कि आप मकान पसंद कर लीजिए, या कंपनी ने खुद ने किराए पे लेके दिया, हम किराया दे देंगे। उस स्थिति में क्या होगा, नियोक्ता द्वारा किराए के रूप में दे राशि या वेतन का 15%, जो किराया दिया गया वो राशि यानी कि रेंट पेड और 15% of the salary, whichever is less will be value of the perquisites. यदि किराए पे मकान लेके दिया गया तो सिंपल सा किराए के रूप में दी गई रेंट पेड, जो नियोक्ता द्वारा rent paid by the employer और 15% of salary, whichever is less will be value of the perk.
अब बात आती है इन दोनों सिचुएशन के अलावा अन्य प्रकार की मकान की सुविधा थी, पहले नियुक्ता की थी मकान ओन्ड हाउस, दूसरा था किराए पे लेके या लीज पे। अब तीसरी सिचुएशन और आती है कि कर्मचारी को होटल में रहने की सुविधा दी जाए, चाहे सरकारी हो या चाहे गैर सरकारी हो। पंद्रह दिन तक यदि होटल में रहता है तो उस कंडीशन में कोई आपकी वैल्यू ऑफ पर्क जीरो होगी। पंद्रह दिन से अधिक ट्रांसफ़र केस में यदि होटल में रहने की सुविधा जाए, इन केस ऑफ ट्रांसफ़र पंद्रह दिन से ज़्यादा होटल में रहता है तो twenty four percent of the salary period और amount paid by the employer to the hotel, hotel को जो पेमेंट किया गया वो, या वेतन का चौबीस प्रतिशत संबंधित वेतन का जो भी कम हो, which ever is less या लीस्ट अमाउंट, वो सुविधा का मूल्य होगा। यदि कर्मचारी से किसी प्रकार का कोई वसूली की गई है कि भाई होटल का इतना किराया दिया हमने, उसमें से आप इतना पेमेंट करेंगे, तो वो कंसेशनल हो जाएगा, वो कम कर दिया जाएगा। अब बात आती है यदि आपको रिमोट एरिया में रहने का मकान उपलब्ध करवाया, जैसे कि इससे पूर्व के वीडियो में मैंने आपको बताया था कर मुक्त अनुलाभ यानी कि एग्जेम्प्टेड परक्विजिट्स, तो उस स्थिति में सुविधा का मूल्य शून्य होगा। और ट्रांसफ़र केस में, इन केस ऑफ ट्रांसफ़र, मकान एक से अधिक उपलब्ध करवाया जाए, ये भी मैंने पूर्व में बताया था। नब्बे दिन से कम अवधि है, कम मूल्य वाला एक मकान की सुविधा, और नब्बे दिन से अधिक है तो दोनों मकानों की सुविधा का मूल्य लिया जाएगा। विशेष रूप से जो बात समझनी है कि यदि ट्रांसफ़र केस है और होटल में रुकने की सुविधा दी गई है, पंद्रह दिन से अधिक है, तो टैक्सेबल होगा। कितना होगा? Twenty four percent of the salary और amount paid by the employer to hotel, whichever is less. Remote area में आपको मकान की सुविधा दी गई है तो उसमें value perk relating to house zero, और यदि दो से अधिक मकान आपको ट्रांसफ़र केस में दिए गए हैं, नाइन्टी डेज से यदि अधिक है तो दोनों मकानों की सुविधा का मूल्य लिया जाएगा, नाइन्टी डेज से कम है तो जिस मकान की सुविधा का मूल्य कम होगा वो कंसीडर करेंगे।
अब इसमें जो बार बार बात आती है वेतन, वेतन का सात पॉइंट पाँच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट और कहीं पे आया चौबीस परसेंट, अलग अलग परसेंटेज दे रखे हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बात है इसमें समझने की वो है मीनिंग ऑफ सैलरी। वेतन का तात्पर्य क्या है? Meaning of salary relating to valuation of the rent free unfurnished house. असुसज्जित मकान की जब हम मूल्यांकन करते हैं तो उसमें वेतन का तात्पर्य क्या है वो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यहाँ वेतन को विस्तृत रूप में बतलाया गया है। सबसे पहले आप देखिए, बेसिक सैलरी लेंगे, बोनस लेंगे, कमीशन लेंगे। कमीशन यहाँ लिखा गया सदैव यानी ऑलवेज, चाहे इन परसेंटेज में हो और इन अमाउंट में हो, आपको इसमें लेना ही है। महंगाई भत्ता, डीएनएस अलाउंस। अब बात आती है इसमें लिखा है यदि सेवा शर्तों के अंतर्गत, सेवा शर्तों के अंतर्गत का तात्पर्य एज पर सर्विस कंडीशंस, यदि dearness allowance as per service conditions part of the retirement benefit है तो हम उसको इसमें कंसिडर करेंगे, अन्यथा नहीं करेंगे। अन्य सभी कर योग्य भत्ते, all taxable allowances, all taxable allowances जितना भी आपके टैक्सेबल अलाउंस, एक तो फुली टैक्सेबल अलाउंसेज है वो तो लेने ही हैं, इसके साथ साथ पार्टली टैक्सेबल अलाउंसेज में जो उनका पार्ट टैक्सेबल है, जैसे पार्टली में चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस है, बॉर्डर एरिया अलाउंस है, ये अलाउंसेज में जितना पार्ट टैक्सेबल है वो टैक्सेबल अलाउंस लेना है। फिर इसके बाद यदि आपको कोई पूर्व नियोक्ता से मासिक पेंशन है या वो प्राप्त हो रही है तो वो इसके अंतर्गत शामिल करेंगे। एक से अधिक नियोक्ताओं से वेतन प्राप्त होता है, मोर देन वन एम्प्लॉयर आप सैलरी रिसीव कर रहे हैं तो दोनों को हम इसमें सम्मिलित करेंगे। मकान की सुविधा के मूल्यांकन में वेतन दे आधार पर ड्यू बेसिस पे लिया जाता है। पिछली अवधि का बकाया वेतन, arrear of salary, advance salary, encashment of earn leave को हम शामिल नहीं करेंगे। अब बात आती है कि वेतन जो है, इस वेतन को हमें अच्छी तरह समझना है कि क्या-क्या शामिल होगा। इस बिंदु को हमें मद्देनज़र रख के ही हम मकान का मूल्यांकन करते हैं। अब बात आती है कि कर्मचारी को जो मकान की सुविधा दी गई, तो पहले हमने देखा valuation of rent free unfurnished house, असुसज्जित मकान की सुविधा का मूल्यांकन। अब जो इसी का दूसरा पार्ट है valuation of rent free furnished accommodation, सुसज्जित मकान की सुविधा का मूल्यांकन।
सुसज्जित का तात्पर्य, फर्नीचर का तात्पर्य केवल फर्नीचर से नहीं, और भी जो उसमें जो फर्नीचर, केवल लकड़ी का फर्नीचर नहीं, आपको एसी है वो भी फर्नीचर का पार्ट होगा, आपके गीज़र है वो भी फर्नीचर का पार्ट होगा, ये सब फर्नीचर के पार्ट होंगे। आपको लिखा जाएगा कितने फर्नीचर मूल्य का है। अब बात आती है कि वेल फर्निश्ड हाउस जब एम्प्लॉयज़ को दिया जाता है, अधिकारियों को फर्नीचर की सुविधा दी जाती है, तो वेल फर्निश्ड हाउस है तो valuation of rent free furnished accommodation कैसे कैलकुलेट करेंगे? सबसे पहले आप valuation of rent free unfurnished house, मुफ्त रहने के असुसज्जित मकान का सुविधा का मूल्यांकन ज्ञात करेंगे, उसमें प्लस करेंगे, ऐड करेंगे। यदि आपको क्वेश्चन में कॉस्ट ऑफ फर्नीचर, जैसे आपको दे दिया गया कि पाँच लाख का फर्नीचर उपलब्ध करवाएगा, तो उस कंडीशन में ten percent cost of furniture, furniture की मूल लागत का दस प्रतिशत आप शामिल करेंगे। यदि फर्नीचर कर्मचारी को जो दिया गया वो किराए पे ला के दिया गया, तो उस कंडीशन में rent paid relating to furniture will be added. दो सिचुएशन होगी। पहली, कंपनी का या नियोक्ता का फर्नीचर स्वयं का हो, उन्होंने आपको फर्नीचर की सुविधा दी है और उसका आपको लागत मूल्य दे रखा हो। यदि लागत दी गई है तो आप लागत का दस प्रतिशत अर्थात ten percent cost of furniture add करेंगे। यदि फर्नीचर की लागत नहीं दी गई है, फर्नीचर किराए पे उपलब्ध कराया गया है, तो जो चुकाया गया किराया है, rent paid by the employer relating to furniture, वो इसमें ऐड कर देंगे। दोनों में से जो सिचुएशन होगी ऐड करेंगे। उसके बाद जो वैल्यू आएगी वो कहलाएगी value valuation of rent free furnished house. पहले था अनफर्निश्ड, अब हो गया फर्निश्ड हाउस। अब जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है valuation of accommodation provided at concessional rate. नियोक्ता ने यह कहा कि देखो हम आपसे कुछ न कुछ राशि तो वसूल करेंगे प्रति माह, तो ऐसी स्थिति में वो फ्री शब्द जो है valuation of rent free unfurnished house या valuation of rent free furnished house, वो नहीं रहेगा। अब सिचुएशन हो जाएगी valuation of accommodation provided at concessional rate. वो कंसेशनल रियायती दर पर हो गया, पूर्ण रूप से आपको मुफ्त नहीं दिया गया, कुछ वसूली की जा रही है। तो आप कैसे करेंगे? Value of rent free unfurnished या फर्निश्ड हाउस, जो भी आपको जो सिचुएशन है उसमें से आप amount deducted from employee salary for this facility, नियोक्ता ने आपके वेतन में से जितना इस सुविधा के लिए पैसा काट लिया है, डिडक्ट कर लिया है, वो घटा देंगे। मान लीजिए अनफर्निश्ड या फर्निश्ड जो मकान है उसकी वैल्यू आती है जो आपको सुविधा दी गई है प्रति माह पंद्रह हज़ार, साल भर के एक लाख अस्सी हज़ार आपकी मान लीजिए। लेकिन नियोक्ता आपसे प्रति माह उसमें से पाँच हज़ार रुपये वसूल करता है, वेतन में से काट देता है। तो पाँच हज़ार के हिसाब से साल भर के हो गए साठ लाख। एक लाख अस्सी हज़ार में से आप साठ हज़ार घटा देंगे तो वो कहलाएगा VALUATION OF ACCOMODATION PROVIDED AT CONCESSIONAL RATE एक लाख बीस हज़ार। एक अस्सी में से आपने साठ हज़ार घटा दिए क्योंकि नियोक्ता ने उसकी कटौती कर ली आपके वेतन में से प्रति माह पाँच हज़ार, तो वो एक लाख बीस हज़ार कहलाएगा। यदि नियोक्ता किसी प्रकार की कोई कटौती नहीं करता तो मकान की सुविधा का मूल्य होता एक लाख और एक सॉरी एक लाख अस्सी हज़ार, वो एक लाख अस्सी हज़ार वेतन का भाग माना जाता है, वेतन शीर्षक में कर योग्य होता है। Thank you.